ओनपैसिब दुबाई मेट्रो ट्रेन की सचाई क्या है? क्या मैंने पिछले वीडियो में जूट बोला था कि अब ओनपैसिब दुबाई मेट्रो अस्टेशन के बाद ओनपैसिब दुबाई मेट्रो ट्रेन आने वाली है यदि आपको भी ऐसा लगता है तो इस वीडियो को अंत तक देखने के बाद आप अच्छे से समझ जाएंगे कि सच क्या है और जूट क्या है इस वीडियो को देखने के बाद आपका सभी कनफ्यूजन दूर हो जाएगा क्योंकि पिछले वीडियो में कुछ लोगों ने नीगेटिव कॉमेंट करके मेरा दिल तोड़ दिया है पिछले वीडियो के कॉमेंट में एक भाई ने लिखा है क्या फेकता है भाई कुछ तो लिहाज करो इस कॉमेंट को परने के बाद मैंने सोचा कि इनके जैसा और भी कई लोग होंगे जो ऐसी सोच रखते होंगे इसलिए इस वीडियो में मैं आपको कुछ सबूत दिखाने वाला हूँ जिसे देखने के बाद आप मुझ पर भरोसा कर सकते हैं क्योंकि ऑनपैसिव से संबंधित जब भी कोई नया अपडेट आता है तो मैं सबसे पहले उस अपडेट पर रिसर्च करता हूँ उसके बाद सही जानकारी मिलने और संतुष्ट होने के बाद ही वीडियो बनाता हूँ ऑनपैसिव दुबई मेटरो अपडेट के बारे में यूटूब पर सायद मैंने सबसे पहले जानकारी दिया था इसलिए कुछ लोगों को विश्वास नहीं हो रहा होगा लेकिन अब जब और भी लोग वीडियो बनाने लगेंगे तो उन्हें भरोसा हो जाएगा आपको मैं बिस्वास दिलाना चाहता हूँ कि अउनपैसिव दुबाई मेट्रो ट्रेन के बारे में मैंने जो भी वीडियो में बताया है वह पूरी तरह से सत है उस वीडियो में मैंने फेकनी वाली ऐसी कोई बात नहीं किया है तो सबसे पहले सबूत के रूप में यदि आप फाउंडर हैं तो अपने ओ फाउंडर में जाकर देख सकते हैं वहाँ पर आपको एक पॉप अप नोटिफिकेशन में लिखा हुआ नजर आएगा इस मैसेज को पढ़ने के बाद मैंने गूगल में सर्च करना शुरू किया उनपैसिब मेट्रो ट्रेन के बारे में गूगल में बहुत सर्च करने के बाद मुझे एक टाइमस नाव का आर्टिकल मिला जिसमें Unpassive Metro Station के बाद Unpassive Metro Train के बारे में लिखा हुआ था इस आर्टिकल को यदि आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी मैंने Unpassive Metro Train के बारे में जो भी बातें बताई थी वह बातें इस आर्टिकल में भी लिखा हुआ है यहां आर्टिकल 10 जनबरी 2023 को पब्लिस किया गया था जिसमें Unpassive Metro Station और Unpassive Metro Train के बारे में पूरी जानकारी दिया हुआ है इस आर्टिकल को यदि हम थोरा नीचे करते हैं तो यहां पर भी Unpassive Metro Train और Unpassive Metro Station के बारे में लिखा हुआ है उसके बाद थोरा और नीचे करेंगे तो यहां पर Unpassive Dubai Metro Train के बारे में सब कुछ लिखा गया है यदि आप इसे पढ़ना चाहते हैं तो इसका स्क्रिन सोट ले करके आप पढ़ सकते हैं तो अब आप समझ गए होंगे कि Unpassive Metro Train और Unpassive Metro Station के बारे में मैंने जो भी बाते उस वीडियो में बताया था वह सब सच था उस वीडियो में फेंकने वाली ऐसी कोई बात थी ही नहीं तो इतना सब कुछ जानने के बाद आप आप हम पर भरोसा कर सकते हैं यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और इस तरह का वीडियो देखना पसंद करते हैं तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करें क्योंकि मैं जो भी जानकारी Unpassive से related देता हूं तो उस पर काफी रिसर्च करने के बाद और संतुष्ट होने के बाद ही मैं वीडियो बनाता हूं तो यदि आप सही और सटिक जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में ने टॉपी के साथ जय हिंद